नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं जम्मू लद्दाख विजन के साथ और इस समय मैं उसी जगह पर मौजूद हूं जहां पर आज सुबह indian army का एक Helicopter क्रैश हुआ है। जी हां, Ranjit Sagar Dam के साइट पर ही मैं इस समय मौजूद हूं और यहां पर अगर आप तस्वीरें देखेंगे, ये Ranjit Sagar Dam का जो साइट है और यहाँ पर ये जो बीच में आपको टापू दिख रहा है, इसी टापू के पास में आज सुबह indian army का एक चॉपर, एक Helicopter, ध्रुवा Helicopter जो है वो क्रैश हुआ है और क्रैश होने के बाद सीधे पानी के अंदर जो है वो समा गया है। उसके अंदर दो पायलट और को पायलट जो है वो मौजूद थे। आ, उनके बारे में अभी तक कोई ऑफिशियल जानकारी जो है वो नहीं मिल पाई है कि आखिरकार उनके, आ, उनकी हालात किस तरह से है। लेकिन फिलहाल जो तस्वीरें आप देख रहे हैं कि यहाँ पर लगातार आ, जो इस इलाके में मौजूद Ranjit Sagar Dam के जो शिप्स हैं वो यहाँ पर रैकी कर रही हैं, उन उसके Helicopter के मलबे को तलाश करने की कोशिश कर रही हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो लगातार यहाँ पर एयर रैकी जो है Helicopter के माध्यम से भी किया जा रहा है। इस समय जम्मू कश्मीर पुलिस यानी कि कठुआ पुलिस की एक टीम जो है उस इलाके में मौजूद है, उस टापू पर मौजूद है जहां पर यह पूरा एक्सीडेंट हुआ है, ये चॉपर क्रैश हुआ है और वहीं से लगातार रेकी की जा रही है और रेस्क्यू करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि अभी तक इसके बारे में कोई जानकारी इस बात को लेकर नहीं पता चल पाया है कि आखिरकार जो पायलट्स हैं वो सुरक्षित हैं या नहीं है, उन्हें बाहर निकाला जा सका है या नहीं। क्योंकि शुरुआत में ये खबर मिली थी कि शायद दोनों पायलट्स को बचा लिया गया है, लेकिन अब जो जानकारी जो है वो इस बारे में कोई स्पष्ट जानकारी मिलकर सामने नहीं आ रही है। और ये तस्वीरें अगर आप देखेंगे तो इस झील की जो गहराई है वो करीबन 400 से 450 मीटर के आसपास में इसकी गहराई है और इसी गहरे पानी में जो है वो ध्रुवा Helicopter, जो वेपनाइज्ड रुद्रा Helicopter जिसे कहा जाता है, जब वेपनाइज हो जाता है तो वो यहाँ पर सीधे तौर पर क्रैश हुआ है। क्या कुछ टेक्निकल स्नैग आया है उसके बारे में अभी तक कुछ जानकारी नहीं मिल पाई है, लेकिन इलाका आप देख रहे हैं जहां पर इस समय बरसात के मौसम में जलस्तर जो है वो काफ़ी बढ़ा हुआ है और ऐसे में अक्सर इस समय इस तरह की जो एक्सीडेंट्स यहाँ पर होते हैं तो वो कहीं ना कहीं उसको एक लंबा रेस्क्यू ऑपरेशन चलाना पड़ता है, क्योंकि पानी की गहराई जो है वो इतनी ज़्यादा है। और इस समय जिस तरह से आप तस्वीरें अगर आप देखेंगे तो ये पूरा इलाका जो है इस समय काफ़ी ज़्यादा इस समय पानी यहाँ पर है और इस समय पंजाब पुलिस की तरफ से भी, पठानकोट पुलिस की तरफ से भी लगातार कोशिश की जा रही है इस बात को पता करने का कि आखिरकार जो इस समय पायलट और को पायलट इस Helicopter के साथ नीचे पानी में डूबे हैं उनका क्या कुछ जानकारी है। और ये तस्वीरें अगर आप देखेंगे सामने तो सीधे तौर पर ये तस्वीरें उस जगह की है जहां पर ये पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। ये अमला आप देख सकते हैं, Helicopter भी वहां पर दो पहुंचे हैं और साथ-साथ में अगर बात करेंगे तो सीधे तौर पर यहाँ पर एक रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो लॉन्च किया गया है ताकि उन दोनों पायलट्स के बारे में सटीक जानकारी मिल सके, उनके सुरक्षित होने की जानकारी जो है वो मिल सके। लेकिन फिलहाल इस समय इस Ranjit Sagar Dam में जो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन जो है इस इलाके के अंदर चलाया जा रहा है और सीधे तौर पर अगर तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि पानी का बहाव बहुत ज़्यादा तेज़ है यहाँ पर और साथ साथ में पानी की गहराई बहुत ज़्यादा है। ये सबसे बड़ी चिंता का विषय यहाँ पर बना हुआ है। इससे पहले जनवरी महीने में भी कठुआ में एक आर्मी का हेलीकॉप्टर जो है वो एक्सीडेंट हुआ था और उसमें भी दो पायलट जो थे उनको ग्रीवियस इंजरीज जो हैं वो हुई थी और उसके बाद यहाँ पर आप तस्वीरें देखेंगे कि एक बार फिर indian army के जो पायलट हैं उनकी जान खतरे में बनी हुई है, क्योंकि अभी तक उनके बाद उनकी सुरक्षा को लेकर किसी भी तरीके की कोई जानकारी जो है वो नहीं मिल पाई है और इसी इसी के लिए एक चिंता का विषय यहाँ पर बना हुआ है। लेकिन जम्मू कश्मीर पुलिस के साथ साथ में पठानकोट पुलिस जो है वो भी लगातार इस इलाके में रेस्क्यू ऑपरेशन लॉन्च कर कर उन लोगों, उन पायलट्स की तलाश कर रही है जिन्होंने सुबह दस बजकर बीस मिनट के आसपास मैमून कैंट से टेक ऑफ किया था और रूटीन एरियल रैकी के लिए इस इलाके में निकले थे। लेकिन उस स्पॉट पर पहुंचने के बाद तुरंत बाद वो वहां से आ, कुछ टेक्निकल स्नैक जो है वो हेलीकॉप्टर में आता है और वो हेलीकॉप्टर क्रैश होकर नीचे पानी में गिर जाता है। अब उस हेलीकॉप्टर में जो दो पायलट और दो को, को पायलट indian army के जो मौजूद थे उनकी अभी किस तरह से उनकी उनकी वहां पर सुरक्षित हैं या नहीं है इस बारे में कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं मिल पा रही है। लेकिन लगातार यहाँ पर देखेंगे तो जितने भी सुरक्षाकर्मी हैं, जितने भी रेस्क्यू टीम है, वो इसी कोशिश में लगी हुई है कि जल्द से जल्द न केवल उन दोनों की ज़िंदगी को बचाया जा सके, बल्कि बल्कि जो हेलीकॉप्टर इसमें क्रैश होकर indian army का ध्रुवा हेलीकॉप्टर जो वेपनाइज्ड होकर रुद्रा बन जाता है और ये हेलीकॉप्टर के मलबे को भी बरामद किया जा सके ताकि टेक्निकल स्नैक के बारे में पता लग सके आखिरकार किस वजह से ये हेलीकॉप्टर जो है वो जो है वो क्रैश हुआ है। तो फिलहाल इस इलाके के अंदर रेस्क्यू ऑपरेशन, एक हैवी रेस्क्यू ऑपरेशन जो चल रहा है और पहली तस्वीरें जम्मू लद्दाख विजन के माध्यम से आप इस समय उस साइट से देख रहे हैं जिस साइट पर हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है। बाकी के अन्य खबरों के लिए जुड़े रहें जम्मू लद्दाख विजन के साथ। नमस्कार।